कि यहां आप थोड़ा मैं प्रो और एडवांस तरीके में बात करूंगा मैंने यहां दो तीन चीजें मिस कर रखी थी वह है एक पैन टूल पिछली बार का बलर टूल और ग्रेडियंट मैप मैंने इसकिप कर दिया था तो ग्रेडियंट में बताऊंगा आपको और थोड़ा इसमें आप इस देखते रहें कैसे कैसे रहें हार चीज और मैचिंग कैसे होती है कि फोर ग्राउंड बैक्राउंड की अच्छे से तो वह सब मैं बताऊंगा टिप सेंट रिक्स तो यहां अगर आपका फोड़ोशोप है वह स्मार्ट ऑपजेक्ट की विजए से होता है तो इस पे क्लिक करेंगे ब्रush पे दबाके brush सामने सेलیک्ट करना और just click करेंगे तो इस त्राइण तो यहां से right click करके आप रिस्टराइज कर सकते हैं ठीक है तो आराउंड 5-10% मेरे को गेन आया था लेकिन उससे मैं अपने जो रिवर्ट जाने वाले स्टैप होते हैं कमांड जेट दबाके कि कुछ गलती हो गई है नहीं होई है तो यार एक इसका माइनस पॉइंट लगा मुझे कि पर्ज यूज करना बेकार है मेरे कंडिशन में क्योंकि मैं जादा तर थ्रो एंड बैक करता है तो यहां बात करते हैं सबसे पहले इनकी एड़ेस्टमेंट्स की तो यह आपको बहुत समझने जरूरी है बजाए इन टूल्स के अगर आपको यह तूल्स नहीं भी आते हैं इतने तो भी चलेगा लेकिन यह आपको सारी बता होनी चीए तो वन बाई वन करके मैं सारे एक्स्प्लेइन करता जाओंगा आपको और ग्रेडिंट भी इसी में है तो आपको महां समझने की जरूरत नहीं मैं यही समझा दूगा तो सबसे पहले होदा है ब्राइटने सेंड कॉंट्रास्ट तो इसे मैं किस अच्छे से यूज़ करता हूं और क्यों यूज़ करता हूं तो इसमें एक उटो का बटन है जब आप प्रेस करेंगे तो अपने आपी फोटोशॉप एनलेसिस लेगा की फोटो में क्या होना चाहिए तो इसे मैं का अपको बहुत अच्छे तरीके से दिखाऊंगा यहां म ब्लैक और वाइट ड्रॉप डाल देता हूं तो फोटोशॉप कैसे ब्राइटनेस को वह करता है मतलब जज करता है कि आपके यह ब्राइट अड कॉंट्रास्ट क्रियेट हो जाते हैं तो वह सबसे पहले क्या करता है को सबस्कों पर यहां का और हमतकते हैं तो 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 ब्राइटनेस अड को ब्लैंट करता है यह पोरी फोटो को बलैंट कर durability अगर मैं आपको ब्राइटनेस अंड कों्ट्रास्ट वैसे करके दिखाऊum तो आप सकते हैं कि यह की देड़ा सबाए रहाया तो आप समझ गए होंगे इन दोनों का मीडियन निकाला दो सब्सक्राइस का वर नोसी से में वर्ट that आप अलग तरीकले से यूज करता है यहा हो तो जब मैं यहां ब्लैक और डालूंगा तो ब्लैंडिंग नेचर देखे बिल्कुल अच्छे से ब्लैंड हो गई लेकिन जब मैं यह हटा दूंगा तो यह स्टेंड आउट हो रहा है और यह पीछे का अलग सा ही दिख रहा है तो आप यहां एक आइडिया आपको मिल गा तो यहां आप देख सकते हैं जस्ट मैंने विदाउट कालर को देखे मैंने यहां अच्छी से कलर ग्रेड कर दी है तो इसे में ग्रूप करके लिखाता हूं आफ्ट रन बिफोर तो यह एक पॉपी और पॉंट्रास्ती लुक क्रिएट करा है जस्ट मैंने दो तीन सिंपल स आट इसे तो यहां आपको समझ में आवाव ब्राइट नेस किसले यूज करते हैं ठीक है तो ब्राइडनेस का इत्ना ही में लिखे अफिए जस्ट में इस के बाद बढ़ते हैं लेवल्स की तरफ लेवल्स में यहां तीन पार्ट होते हैं और इसके लिए हम कलर तरीका है इसको मैं और टुटोरियल भी बनाऊंगा लेकिन अभी के लिए आपको समझाता हूं अब इसे क्लिप करें किसी भी PNG पर तो यह मेंली PNG के लिए अगर आप यूस कर रहे हैं तो और जैसे यह आप देख सकते हैं तो मैं इसका कॉंट्रास्ट कम जादा कर सकता हूं कैसे हैं टहीं अगिस्ट और मैं इसे लिमिट भी कर सकता हूं किस से जादे आगे ना आचिए और इससे मैं वह क्रेशिक कर सकता हूं आज बहुता है यह फिर सब्सक्रादि वी डे मिनियुरिखि सपस्पता मेरा दूर्स देखे ग्यांगे आप कर सकते ह Node चुछ खुछ तरहा LOVE सब्सक्क भंट करने मं कर सकते हैं यह लागर की ज्टनी केस देख सकते हैं तो यहां मैंने लेवल्स भी आपको समझा दियें अब उसके बाद बढ़ते हैं कर्व तरफ तो कर्व यार्व जो मैं मुस्टली केसिस में यूज करता हूं वह होते हैं जिससे मैं पूरी ब्राइटनेस खेंच देता हूं मतलब एक्स्रेक्ट कर सकता हूं जैसे यह ब्राइट है बहुत ज्यादा ब्राइट है अब मेरे को क्या करना है मैं यहां से इस कलर को निकाल लिएता हूं अधर चैनल है कि कटीए है और इस लोगन आप अच्छी पे intim पे करते हैं और फिर यहां से एक सउपल लीजेगा कलर का अधर कसे बाहती है और उसे इसे के इसे इस क्लिप करेंग् सैंपल भूक्रियर मेरा खेंग् धे मेरे मेरे प्रिस्टोर डिफॉल्ट ब्रशेज में क्लिक करेंगे जैसे ही तो आपके वापिस से सब यह सेम आजाएंगे ब्रशेज और कुछ नहीं होगा लेकिन वह आपके जो भी आपने इंस्टॉल कर रखेंगे ब्रशेज उसे रिमूब कर देंगे तो आप इसे देखके यूज करि करना भी कुछ सब्सक्रा कि अगि सेंन तो आफ देख सकते हैं यहां पर इती Guys a डियर अब नाइट ऐलग ऐक अलग कलर की मैं मानता हूं यार ली इते हैं लेकिन यहां आपको दूसरी राइट विन पार Mr.by Tid जैसे इस नि 민주 का एनम ऐस भी तो डिखते जिली क allein लेखिए जाता है। मैंने उतला देखते हैं करना होगा। इस एक बीदा है क fellas की this video देता है। जाता है जब्विश्ण क्लाराता है। अधाता है दिखेंसे, और में शी जाता देता हुआ हैूं तो ज्यादा कलर शिफ्त निया है थोड़ा साइक अब आप देख सकते हैं इतने अच्छी ब्लैंड आ गई है वहां पर की ऐसे लग रहा है वहां से लाइट आ रही है और फिर यहां से थोड़ा थोड़ा इनमें भी पेंट कर देते हैं तो रिम लाइट निम एसे ही होती है कोई रिम लाइट कर सकते हैं तो यहां से रेज भी कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा ज्यादा ना लगा हर देगे कि अच्छी सी ब्लैंड क्रियेट हो जाती है महापे तो अब देखेंगे आप तो वह एक रियलिजम आज जाई है ठीक है कर्व का यहां पर दाउन करके आप कैसे लाइट कर सकते हैं और फिर रहता है वाइबरेंट सेचुरेशन तो यह तो आपको सब को बताया है इसमें मुझे समझाना नहीं होता के कि और आ यहां से स경णा न इसकी अग्समें नहीं तो आको आपको बेदोा जाए टो बिलीकुरा तो का बता तीज तो यहां आपको बहुत चीजा और आपको समझनी तो यहां आपको तो हुआ रहें आप ना मॉठम करória मॉठम करुछा इंप स्काइब में तो ६हरूं मैं चुक्त रहा हुआ क्या स्काइब मैं देख सकनμε्डू एटेप या हुअ सasion कडि माया में दो और यह दो प्रीम नयुक्त प्रेर्थ सांटky समय जाय भें लेकिन हम हमार्थ दीरे दीरे करके जोगी चीजे बढ़ती है वैसे ही सही होती है और फिर हाइलाइट्स में आप जाएंगे हाइलाइट्स में थोड़ा सा कम ज़ादा करेंगे आप देख सकते हैं अब किना ड्रास्ट चेंज आया और बिल्कु कलर मैचिंग के साफ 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 तो यह आई लेवल पर आप देख सकते हैं अगर आपकी स्पोर्टिंग अची है तो ब्लैक अन वाइट सिंपल ब्लैक अन वाइट है और कभी-कभी कॉंट्रास्ट करने के काम आ जाता है यह मेरे तो यहां से मैं ब्लैक आइड कर देता हूं थोड़ा रैड में और फिर सॉफ्ट लाइट इससे थोड़ा पॉंट्रास्ट अच्छा क्रियेट होता है ना कभी-कभी करता हूं लेकिन ब्लैक अन वाइट आपका सिंपल है और फिर फोटो फिल्टर है फोटो फिल्टर यूजी नहीं करता है विल्कुल भी क्यांकि फिल्टर तो खुदी पनाया होते हैं इतना ही यू सब्सक्राइब मैं यpri maze कर लेके सैना पर भी क्याता है ने कर सकते हैं लेकिन अंहें लोग में इस पांगा यूह करूए पक रदा कर सकते। तरह हैं कि ओपिसालकिक रेडेकों सब्सक्राइब क्या है यह आपको मिलेंगे ही मिलेंगे फ्यूजी वाले आपको शायद ना मिले लेकिन इनका कुछ काम तरदा भी यह तने अच्छे भी नहीं आप देख सकते हैं यह मैंने बहुत पैले डाले ज़े कोड़े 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 मैं में यूज करता हूँ नाइट फ्रोम दे तो नाइट फ्रोम दे क्या करता है कि जो कि आपका सीन होगा उसको ट्रांस्फोर्म कर देगा नाइट में और फिर मैं कर्वस दालूंगा कर्वस से डल कर दूंगा तो आप देख सकते हैं कितना पॉप्पी सा वहाँ लुक क्रियेट कर दिया मैंने अब मैं ग्लो किसी चीज को करूंगा तो वह 100% अच्छा एफेक्ट करेगी और बहुत ही ज्यादा अच्छा एफेक्ट करेगी कहीं भी हो तो एक में चीज आपको पता चल गई है कि यहाँ ग्लो ही कैसे चीज होती है तो यह देख सकते हैं आप कितने प्यार से मैंने यहाँ पिलो क्रियेट कर दिया तीछे जस्ट कलर लुक अप से थोड़ा से ही टाइम लगा मुझे अभी मैं इस पर भी बताऊंगा कैसे आपने करना है फेर उसके बाद आपने की न्यू लियर करनी है अब बाद आती है कि आप लाइट कैसे ड्रौ करेंग अच्छी तो कलर में यहाँ मैं अच्छा सा कलर ले लेता हूं कुछ यह कलर सब्सक्राइब ईकलर सही लगा है इन हाहा इस ते लाइब सब्सक्राइब कि जो आपके से लेक्शुन कुन्लेक्ट होगा commenज होग्या आई पैस करके पाकी रिमेनिंग जो भी होते हैं चीज़ा आप वो डिलिंट कर दीजेगा देखे हैं कि अब आप इतना देख चुके हैं कि यहां पर यह लाइट क्रियेट होगी है कि अब इसे रिफाइंड करने का ताइम है तो इहां मैंने इरेजर सेलेक्ट कर लिया कि अब मुझे क्या करना है इस चीज को इतना अच्छे से एरेज करना है हाडनेस में और नीची आपकी रेजर के कि वह एक रिम लाइट की तरह लगा कि मैंने पहले तो रिम लाइट रॉफ क्रियेट कर रखी थी आप देख रहे होंगे कि अच्छ कोई मतलब ही नहीं है तो उस टाइब से मैंने रिम लाइट क्रियेट करी थी लेकिन पर्फेक्शन थोड़ा टाइम लगता है तो सीज को देने में जब तक आप वेट नहीं करेंगे पोटोशॉप में रिजल्ट नहीं आते हैं तो आप देख सकते हैं जहां पर कितनी प्यारी रिम लाइट रहा होगी है उसके रॉड पर आरही है तो ऐसे ही रिम लाइट रहा होती है तो अर्ट आप एक मैंने फुल एक्सप्लें टुटोरियल भी आप वह भी देख सकते हैं थोरो मेंने सारी लाइट प्रीयेट कर रख थे तो वह भी आप देखेंगे तो उसमें साई समझना आ जाएगा इसमें भी अच्छे से समझ में आई जाएगा है कि आप देख सकते हैं कितने अच्छी लाइट ड्रोय है और फिर उसके बाद यहां थोड़ा सेलेक्ट कर लीजेगा और फिर एक बड़े ब्रस से सिंपल सिंपल एक ओवर लाइट होती है वह द्रोगर लीजेगा आपको ब्लैंडिंग लेयर में आना है और स्प्लेट कर देना है यहां तो आप अब देख सकते हैं यहां पर कितने प्यार से वह ब्लैंड होगी यहां अच्छे से लेकिन अभी भी इसमें बहुत सारा काम करना रह रहा है यह जिस्ट लाइट ब्लैंडिंग थी कि आप पेंट कैसे करेंगे और वही कलर लुक अप्स और लट्स की मदद से तो मैं बता रहा था अभी मैं यह दोनों चीजा हटा दू यहां से कलर लुक अप और कर्वस तो आप देख सकते हैं वह लाइट व यहां से क्रियेशन करनी है मुझे और यहां से क्रियेट होगी है और इसमें तो अभी बहुत काम होगा फोटो के अगर मैं इसे बनाने बैट हूं तो और अभी थोड़ा यहां पे भी ऐसे ग्लोई आया है इनी चीज़ें कि उसे अच्छे से बनाने में बहुत जाता है टाइम लग जाएगा इसलिए आप दूसरा टुटोरियल लेके लॉक्डाउन 21 उसमें मैंने यह जिम लाइट ड्रॉ गरना तो बहुत अच्छे से बता रखा है उसमें कोई पॉइंट ही स्किप नहीं है डैरेक्ट पुरी वी अब उसके बाद बढ़ते हैं इनवर्ट कभी यूज नहीं कर आप पॉस्टराइज मतलब ही नहीं है थ्रेशोल्ड भी नहीं है सेलेक्टिव कलर बहुत जादा इंपॉर्टेंट यहां से आप बलैक्स को बहुत अच्छा इंप्रूब कर सकते हैं गुड़ पॉइंट आई इसे कलर्स वापिस आजाएं तो यहां आप देख सकते हैं अब रियलिजम थोड़ा अच्छा है अच्छी हो रहा है पहले से ज्याद़ा आप सो अब ग्रेडियंट की तरफ बढ़ते हैं तो ग्रेडियंट एक बादियत सा टूल है और इससे हम अब यह बिलकुल फास्ट ब्लैक कलर बना सकते हैं इसे शायद हाई की कॉंड्रास्ट बोलते हैं तो इससे बहुत अच्छा कॉंड्रास्ट मिलता है में अगर सॉफ्ट लाइट में करें और फिर जस्टो पैस्टी रिडीम करें इसकी तो आप देख सते हैं कितना अच्छा यहां पर अमें यू मिल रहा है और यहां सेलेक्टिव कलर को थोड़ा अच्छा से यूज़ करके तो यहां ब्लैंडिंग परफेक्ट अच्छी हो जाएगी दो मिंट नहीं अगर आप यह ऐसे सारे टूब्स अच्छीव करेंगे ठीक हैं तो यह बेसिक आइडिया था इन सब फूल्स का कि कैसे यूज़ क नहीं करते हैं तो ग्रेडियेंट्स मस्ट हैं हमेशे ट्राइक करते रहें और थैंक यूज़ इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए